होली साल 39 मार्च को खेली जाएगी हर साल फागुन मा की पोड़े मा पर होली का दहन के अगले दिन होली मनाये जाती है जोतिशे गरणा के अनुसार इस दिन दो सबसे बड़े और एहम ग्रह शनी और गुरू होली के दिन मकर राशी में विराजमान होंगे वहीं शुक्र और सूरिय ये दोनों ही मीन राशी में रहेंगे मंगल और राहू व्रिशब राशी में बुद्ध कुम राशी और केतु व्रिशिक राशी में विराजमान होंगे आए जानते हैं होली पर किन राशियों को होगा लाब और किसे होगी हानी बात मीश राशी की करते हैं आमदनी के नए साधन स्रजित होंगे पारिवारिक जीवन में खुश्यों का रंग घुलेगा व्रिशब राशी धन से जुड़े मामलों में सफलता मिलने की संभावना दिख रही है कारिक शेत्र को लेकर कोई शुब समाचार मिल सकता है मिथुन राशी आपके सानसारिक सुखों में व्रिधी की उमीद है कारे में पदोनती के संभावनाएं हैं धन का लाब भी आपको मिल सकता है करक राशी किसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है काम काज की अधिक्ता रहेगी जिस वज़े से आप परिजनों को समय नहीं दे पाएंगे सिंग राशी आपके आत्म विश्वास में विर्धी होगी आर्थिक मामलों में सफलता मिलेगी और मित्रों का सहयोग भी प्राप्थ होगा कन्या राशी लाव के संकेत मिल रहे हैं आप कारिक शेत्र में कोई बड़ी उपलब्धी हासल कर सकते हैं पारिवारिक और दामपत्य जीवन भी अच्छा रहेगा तुलाराशी आपको भागे का साथ मिलेगा पारिवारिक जीवन अच्छा विरतीत होगा मित्रों के साथ पार्टी का आनंद ले सकते हैं नए लोगों से भी जान पैचान बढ़ेगी व्रिश्चिक राशी नौकरी में सफलता का योग है वैवाहिक जीवन में कटुता दिख रही है धार्मिक कारिव में रूची बढ़ेगी धनुराशी आपके सुक्स विधाओं में व्रिधी का योग है इस दोरान आपके खर्चों में इजाफा हो सकता है वैवाहिक जीवन में रिष्टे प्रगाड होंगे मकराशी मन में किसी चीज को लेकर भ्रम के स्थिती बनी रहेगी कारे व्यापार में लाभ की प्राप्ती होगी जीवन साथी से लाभ मिल सकता है कुम्भराशी नौकरे व्यापार में अच्छा लाभ मिलेगा मानसिक तनाव रह सकता है और कटू भाशा का प्रियोग करने से बचिये मीन राशी आपको खान पान में विशेश ध्यान देने की जड़रत है कारक्षेत्र में लोग आपके कारे की प्रशन सा करेंगे मैं तो पूर्ण फैसले लेते समय थोड़ा विचार कर लीजे तो होली पर कुछ राशियों को लाभ होने वाला है तो कुछ को हानी होने वाली है लेकिन फिर भी सावधानी से रहें वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें